अच्छा, एक virtusa का इंटरव्यू हुआ था जो एक्सपीरियंस मैंने शेयर भी करा है कि क्या क्या क्वेश्चन पूछे थे और क्या क्या मैंने ब्लंडर करे उसमें। अब वो मेरे को पता है यार वो रिजेक्ट हो गया, उसमें मतलब अगर मैं एक्सपेक्ट करूँ कि मेरे को पास कर देंगे या उसका फीडबैक नहीं आया मेरे को इंटरव्यू का, तो वो बेमानी होगी बातें। अब उसके बाद एक इंटरव्यू जैसे ही क्लियर किया था, एक चार घंटे बाद एक मेल आया मेरे पास virtusa की तरफ से कि आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा इंटरव्यू को लेके, वो शेयर कर दो। उसमें इंटरव्यू के रिजल्ट का बारे में कुछ नहीं था, बट वो दे दो कि प्लस माइनस क्या थे, प्रॉस कॉन्स, जो भी तुम्हें अच्छा लगा इंटरव्यू में। तो मैं थोड़ा सा आलसी आदमी, मैंने बोला यार स्किप करो, इसे बाद में भर दूंगा, भर दूंगा उसे। और फिर परसों की बात है ये इंटरव्यू जो हुआ था कल, फिर एचआर का कॉल आया। एचआर कह रही है कि आपका आ, कैसा रहा इंटरव्यू। मैंने बोला इंटरव्यू ठीक था। कह रही congrats you have pass the L one round. अब मैं फिर सोच रहा हूँ, मैंने बोला यार एल वन कैसे पास कर दोगे, मैं तो पता है वो मेरे को फेल हो जाना चाहिए, उसके बाद भी आप पास कर रहे हो। आ, उसके बाद फिर बात हुई, सैलरी नेगोशिएशंस भी कर रहे हैं, ठीक है, वो ख़त्म हुआ। फिर उसके बाद अगला चार घंटे बाद कल फिर एक मेल आती है कि फीडबैक दे दो। तो अब यार तुम्हें फीडबैक चाहिए यार, तुम सीधे बोल दो, ये ना कैंडिडेट को ये मत बोलो कि तू पास हो गया, ये आप गलत बात बोलते हो अगर आप ऐसा कहते हो तो। और वो मेरे को पता है यार तुम पास नहीं करने वाले हो, तुम्हें सिर्फ वो फीडबैक फॉर्म भरवाना है, तुम पहले सीधे ही बोल दो यार मैं तभी भर देता, हालांकि मैंने अभी तक नहीं भरा। और भर दूंगा, जो भी होगा ऑनेस्ट ओपिनियन फीडबैक दे दूंगा, ठीक है, वो उनको आगे फर्दर रिक्रूटमेंट प्रोसेस में हेल्पफुल होगा। पर एचआर ये लोग काम ऐसे ऐसे कर देते हैं, फिर उसके बाद कैंडिडेट कहता है यार मेरा कॉल क्यों नहीं आया, मैं तो सेलेक्ट हो गया था। तो बेटा सेलेक्ट नहीं होते, ये फेल ही होते हो, तुम्हें पता होता है, आत्ममंथन आत्मचिंतन मनन कर लिया करो, तुम्हें सारे बातों के जवाब मिल जाएंगे, तुम आगे अगले राउंड में जाने वाले हो या नहीं। तो जो कहते हैं ना कि यार मैं पास कर लिया था, पास नहीं है, ये फेल है, बट because of some उनकी भी डिपेंडेंसीज होती हैं कि हाँ इससे किसी तरह कुछ और काम करवा लो, तो वो था। और एक जो मैंने असाइनमेंट शेयर करा था उसका भी रिग्रेट आ गया आज मेल में, वो भी पता था मेरे को। मैंने बोला यार they are looking some hard code coder, तो बिल्कुल ही मतलब उन्हें कोडर ही चाहिए था। अब यार वो वाला रोल मतलब, और वो भी स्पीड से काम करने वाला, मैं काम कर दिया था वैसे, बट वो उस पेस से नहीं करा जिससे वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो वो शायद उस वजह से भी वो रिजेक्ट हो गया। और अभी अगले हफ्ते चार इंटरव्यू हैं, टेक्निकल राउंड एल वन ही है सारे के सारे, तो देखते हैं उसमें क्या होता है, जैसा भी होगा बताता हूँ। Thank you.